नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजन वर्मा और मेरा चैनल है ABC classes maths from the beginning. इसका मतलब है जीरो से लेके मैथ्स शुरू करेंगे और हाई लेवल तक जाएंगे। और मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ Group D के कैंडिडेट्स की बात करने वाला हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हो, rrb ntpc का एग्ज़ाम चल रहा है, सारे चैनल एनटीपीसी को पढ़ाने में लगे हुए हैं, लेकिन अप्रैल में तो Group D का भी एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा, उनके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है। तो मैं आज बात करूंगा Group D के कैंडिडेट्स जो जिन्होंने सिर्फ Group D का फॉर्म भरा है, जिनको भरोसा है कि वो Group D निकाल लेंगे। एनटीपीसी उनके लिए थोड़ा सा कठिन है, एनटीपीसी में अच्छा परफॉर्म शायद ना कर पाएँ या थोड़े नंबरों से रह जाएं, लेकिन Group D में उनको पूरा कॉन्फिडेंस है क्योंकि वो फिजिकल में भी मजबूत हैं, है ना। तो मैं बात करूंगा Group D के बारे में और वो सारे कैंडिडेट्स जो Group D की तैयारी कर रहे हैं। Group D में इस बार सिलेक्शन लेना पिछली बार से बहुत ही ज़्यादा आसान है। क्यों, वो सब मैं अभी बताऊंगा आपको। कुछ चीज़ें मैंने पहले से नोट की हैं, उसको देखते हैं। इस बार 2020 में आपके कितनी वैकेंसी है? 1,03,769, मतलब मैं 1 लाख मान लेता हूँ, ठीक है। और 2018 में जब वैकेंसी आई थी तो कितनी वैकेंसी थी? 62,000। दोस्तों, 1 लाख की वैकेंसी भर्ती फिर कभी नहीं आने वाली है, इतनी बड़ी संख्या में भर्ती कभी नहीं आने वाली है। तो यहाँ पे आप लोग मेहनत करके नौकरी ले लीजिए, अदरवाइज़ आप देख रहे हो कि इस सरकार में आ, मतलब भर्तियाँ बहुत ही कम आ रही हैं, है ना। लेखपाल की भर्ती तो सालों से बस पता चल रहा है नोटिफिकेशन आएगा आएगा, पता नहीं कब आएगा। चलिए हम बात करते हैं Group D की। टोटल कैंडिडेट्स हैं एक करोड़ पंद्रह लाख समथिंग, और यहाँ पे टोटल कैंडिडेट्स थे एक करोड़ उन्यासी लाख। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे वैकेंसीज भी कम थी और कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा थे, है ना। पर कैंडिडेट एक सीट पे 301 लड़के फाइट करने वाले थे और यहाँ पे एक सीट पे 112 लड़के हैं। आप देख पा रहे हो कि आपकी सिलेक्शन के चांसेस ऑलरेडी कितने ज़्यादा अधिक हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपने ये समझ लिया, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ एग्ज़ाम पैटर्न की, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जीएस में बात करेंगे तो 25 क्वेश्चन आने वाले हैं, मैथ में 25 क्वेश्चन, रीजनिंग में 30 क्वेश्चन और GA and CA general awareness and current affair.
हम यहाँ पे उन बच्चों को लेके चल रहे हैं जिनको पता है वो जीएस रट के नंबर उठा लेंगे, रीजनिंग वो कर लेंगे, 25 नंबर आराम से ले आएंगे, करंट अफेयर जीए भी वो रट के नंबर ले आएंगे, लेकिन वो फंसते कहाँ हैं? मैथ में। मैं आपको यकीन दिला रहा हूँ, मैथ इतना आसान है Group D का। आप मेरे साथ जुड़िए और मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मैं आपको जनवरी, फरवरी और मार्च इन तीन महीने में आपके सारे चैप्टर जो Group D में पूछे जाते हैं उनको कंप्लीट करा के दोबारा रिवीजन भी कराऊंगा। और मेरी, मेरी, मैं जो बताऊंगा, मेरी गारंटी ले रहा हूँ, एक भी क्वेश्चन आपको बाहर से नहीं मिलेगा। और मैं जितना पढ़ाऊँगा आपको केवल मेरे नोट्स से पढ़ना है, आपको कोई भी किताब नहीं उठाना है। मेरे पढ़ाने के बाद आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगा सकते हैं, मैं वो भी सॉल्व करवाऊँगा, लेकिन आपको कोई भी किताब बाहर से नहीं उठाना है, एक भी क्वेश्चन। अभी मेरे एनटीपीसी में जो मैंने एनालिसिस किया उसमें सारे क्वेश्चन मेरे नोट्स से ही आ रहे हैं। मैं, मैं जितना पढ़ाता हूँ, अभी तक मैं ऑफलाइन पढ़ाता था, अब ऑनलाइन क्लासेस शुरू कर रहा हूँ, ठीक है। और ये सारी क्लासेस बिल्कुल फ्री हैं। तो मैथ्स, मैथ्स में 25 क्वेश्चन हैं। आ, मैं मान के चलता हूँ कि एक कैंडिडेट है जो कि एवरेज कैंडिडेट है, वो कहता है कि मैं जीएस में 20 नंबर तो उठा लूँगा क्योंकि मैं रटने में बहुत अच्छा हूँ, मैं रीजनिंग में 25 नंबर उठा लूँगा और मैं करंट अफेयर भी पढ़ रहा हूँ और यहाँ पे बायोलॉजी एंड फिजिक्स बहुत इंपॉर्टेंट करता है, तो इनको भी पढ़ के, क्योंकि हाई स्कूल के लेवल का आता है, ऐसा कोई बहुत कठिन है नहीं। आप कमेंट कर, कमेंट सेक्शन में बताइएगा अगर आपको रीजनिंग भी पढ़ना है, बायोलॉजी पढ़ना है या फिजिक्स, तो मैं उसकी क्लास भी शुरू कर दूंगा, ठीक है। वो कहते हैं कि मैं यहाँ से 10 से 12 या 10 से 15 नंबर भी उठा लूँगा, ठीक है। कितना हो गया, 20, 25, 45 और 10 55 या 55 नंबर हो गया, ठीक है ना। इन तीनों को लेके आपके 55 नंबर हो गया, ठीक है। अब जो बच्चा मैथ में कमज़ोर है वो सोचता है कि यार अब मैं मैथ में क्या करूं, मेरा सिलेक्शन कैसे होगा। और अगर वो सोचता है बिना मैथ के सिलेक्शन हो जाएगा तो वो गलत सोच रहा है, बिना मैथ के सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। इवन एक भी सब्जेक्ट को आपने छोड़ा तो सिलेक्शन नहीं होगा। हाँ, 55 नंबर लाने के बाद बच्चा मैथ में, देखिए बहुत से चैनल कहते हैं ना कि 25 में 25 ले आइए, ये करिए वो करिए, आपको पता है एक दो क्वेश्चन तो छूट ही जाते हैं, है ना। मैं टॉपर्स की बात तो बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ, मैं एवरेज बच्चों की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो जो जेन्युइन बात है उसको लेके चलते हैं। हाँ, अगर वो एवरेज बच्चा जिसको मैथ में डर लगता है, मेरे पढ़ाने के बाद वो अगर 20 क्वेश्चन भी कर लेता है, ठीक है, हम कहते हैं 15 भी कर लेता है, वो बहुत ही ज़्यादा श्योर हो जाएगा अपने सिलेक्शन को लेकर।
साठ, सत्तर नंबर, है ना, ये आपके रॉ मार्क्स बनेंगे। और मैं जो पढ़ाऊँगा आपको, आपके 25 क्वेश्चन मेरे नोट से बाहर नहीं जाने वाले, गारंटी लेके पढ़ा रहा हूँ, आप यकीन करो। 70 नंबर अगर आपके ऐसे ही बन जा रहे हैं कि केवल 15 नंबर जोड़ के, तो मेरे हिसाब से आपको मैथ्स पे वर्क करना पड़ेगा। और लास्ट ईयर का मैं आपको एक कट ऑफ बता देता हूँ। अनरिजर्व का था 75 से 80 के बीच में, ओबीसी का भी आप किसी भी जोन का उठा लो पैंसठ बहत्तर के बीच में ही था, उनहत्तर सत्तर इकहत्तर बहत्तर अड़सठ, है ना। एससी का भी पैंसठ से सत्तर के बीच में गया था, कुछ जोन में बहुत कम गया था, लाइक अट्ठावन साठ भी गया था, एससी साठ, है ना। लेकिन ये आपके नॉर्मलाइज मार्क्स हैं, ये आपके रॉ मार्क्स नहीं है, ये आपके सारे नॉर्मलाइज मार्क्स हैं, है ना, ये तो नॉर्मलाइज मार्क्स हैं। अगर कैंडिडेट्स एवरेज नंबर वो पैंसठ से सत्तर के बीच में रॉ मार्क्स ले आता है, मेरा कहने का मतलब है साठ भी ले आता है या सत्तर नंबर भी लाता है, उसके सिलेक्शन के चांस बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि यहाँ और यहाँ पे बहुत अंतर है, है ना। मैं एक भी बात गलत बोलूँ तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा, ठीक है, जो जेन्युइन बात है वही। तो अगर आप यहाँ से पैंसठ से सत्तर के बीच में नंबर लाते हैं, जो कि बहुत आसान है, मैंने बताया कि ऐसे नंबर लाए जा सकते हैं। जिनका मैथ वीक है वो मेरे साथ जुड़ जाएं, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और मेरी पहली क्लास होगी परसेंटेज की। मैं बता दूं percentage, profit and loss, SI, CI, है ना, इनसे थोड़ा डर लगता होगा आपको। मैं ऐसा पढ़ाऊँगा बिल्कुल बेसिक, आप बिल्कुल श्योर हो जाइए आपके नंबर आएंगे, मैं गारंटी दे के बोल रहा हूँ आपके नंबर आएंगे। और आप सब्सक्राइब कर लो क्योंकि मैं अब पढ़ाने जा रहा हूँ। मेरा पहला लेक्चर होगा परसेंटेज का, वो आपको कल तक मेरे चैनल पे अवेलेबल हो जाएगा। Thank you so much.